हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप मेरा चैनल काफ़ी समय से देख रहे हैं तो आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस को देखा होगा, उसमें हम लोग balancing of chemical equation, the most important topic of tenth class पढ़ रहे हैं। तो उसी सीरीज़ में आज हम अगेन बैलेंसिंग ऑफ इक्वेशन का टॉपिक कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर आपको दिया गया है कि magnesium reacts with hydrochloric acid to form magnesium chloride and hydrogen gas. तो सबसे पहले हम लिखते हैं सिंबल। मैग्नीशियम एक एलिमेंट है इसलिए उसका सिंबल हो गया एम जी। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, आपको याद होगा मैंने एक टेबल दी जिसमें एसिड और बेस के नाम दिए गए हैं, तो वहाँ पर आप समझ सकते हो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, एच सी एल। मैग्नीशियम क्लोराइड, इसका फॉर्मूला हमें बनाना पड़ेगा। सो मैग्नीशियम का सिंबल एम जी, क्लोराइड यानी क्लोरीन के compound symbol C L, valency magnesium की टू, क्लोरीन की वन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया तो फॉर्मूला बन गया एम जी सी एल टू, वो हमने यहाँ पर लिख दिया। हाइड्रोजन गैस, तो मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में कि जो भी एलिमेंट हमारे नेचर में गैशियस फॉर्म में मिलता है तो हमको उसे वैसे ही लिखना पड़ता है, तो इसलिए हाइड्रोजन का सिंबल एच टू। तो यदि हम देखें तो हमारी जो स्केलेटल इक्वेशन बनी ये बनी magnesium plus hydrochloric acid gives you magnesium chloride plus hydrogen gas. अब बैलेंसिंग की बारी आती है, तो मैग्नीशियम यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है, ओके। हाइड्रोजन यहाँ पर एक है, लेकिन प्रोडक्ट की साइड हाइड्रोजन कितने हैं, दो। तो बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पर क्या लिखा, टू। तो जैसे ही टू लिखा तो हाइड्रोजन बैलेंस हो गया, बट हाइड्रोजन के साथ साथ क्लोरीन भी कितने हो गए, दो। तो यहाँ पर प्रोडक्ट की साइड देखा क्लोरीन पहले से ही दो हैं। Now back to the topic, magnesium कितने हैं, वन। यहाँ पर मैग्नीशियम कितने हैं, वन। हाइड्रोजन कितने हैं, दो। यहाँ पर भी हाइड्रोजन कितने हैं, दो। क्लोरीन यहाँ पर कितने हो गए, दो। और यहाँ पर भी क्लोरीन कितने हो गए, दो। तो ये मैंने आपको रफ वर्क करके भी बता दिया है कि किस तरीके से हम स्केलेटल इक्वेशन को बनाकर बाद में बैलेंस्ड इक्वेशन को इस तरीके से बना सकते हैं। Okay students, so I think this is the most simplest method to teach you.
इस रिएक्शन का नाम क्या है? इस रिएक्शन का नाम है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके अंदर highly reactive magnesium metal hydrochloric acid में से हाइड्रोजन को क्या कर देती है? डिस्प्लेस कर देती है, और जिससे हाइड्रोजन गैस बनती है। किसी भी गैस के आगे एरो का निशान अगर इस तरीके से दिया तो मतलब ये इक्वेशन ओपन सिस्टम के अंदर हो रही है, यानी टेस्ट ट्यूब या कंटेनर क्या है, ओपन है और गैस जो है एस्केप आउट हो रही है। ओके, आज हम कुछ अलग से भी करते हैं। जैसे यहाँ पर आपको बैलेंस द फॉलोइंग इक्वेशंस दी गई, यानी यहाँ पर आपको इक्वेशन पहले से बनाकर दी गई फॉर्मूलेस के साथ बैलेंसिंग करनी है। ये बहुत ही आसान टॉपिक है। Let us continue. जैसे हमने पढ़ा एच एन ओ थ्री, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं? वन। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में हाइड्रोजन ओ एच के साथ है और बाहर ब्रैकेट बने तो हाइड्रोजन कितने हो गए? दो। यानी एच एन ओ थ्री का हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड का हाइड्रोजन दो, यानी टोटल हाइड्रोजन कितने हो गए? तीन। अब हम प्रोडक्ट की तरफ देखते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं? दो। तो अगेन रिएक्टेंट की तरफ हाइड्रोजन तीन है, प्रोडक्ट की तरफ हाइड्रोजन दो हैं। तो हम थ्री और टू का अगर एलसीएम ले तो सिक्स बनता है। तो हम ये कर सकते हैं कि रिएक्टेंट साइड भी हाइड्रोजन को चार बना दें और प्रोडक्ट साइड भी हाइड्रोजन को चार बना दें। तो इसीलिए हमने एच एन ओ थ्री की टू से मल्टीप्लिकेशन कर दी। तो टू से मल्टीप्लिकेशन करते ही अब एच एन ओ थ्री में हाइड्रोजन कितने हो गए? टू। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के हाइड्रोजन कितने हो गए? टू। टू प्लस टू कितने हो गए? फोर। अब प्रोडक्ट की साइड भी देखो, हमने टू से मल्टीप्लिकेशन कर दिया तो हाइड्रोजन टू इंटू टू कितने हो गए? फोर। तो इस तरीके से देखो हाइड्रोजन बैलेंस हो गया। अब आगे देखते हैं, सेम एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक एसिड में एन ओ थ्री कितने थे? वन। पर जब हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो एच एन ओ थ्री कितने हो गए? टू। अब प्रोडक्ट साइड में देखिए एन ओ थ्री पहले से कितने हैं? टू हैं, यानी नाइट्रेट आयन ऑलरेडी बैलेंस्ड है। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कैल्शियम कितने हैं? वन। इधर प्रोडक्ट साइड भी कैल्शियम कितने हैं? वन। ऑक्सीजन कितने थे? टू। ब्रैकेट के बाहर टू है, यानी ऑक्सीजन की टू से मल्टीप्लाई टू ऑक्सीजन। इधर वाटर में ऑक्सीजन कितने थे? वन। लेकिन जब हमने हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए टू से मल्टीप्लाई किया तो ऑक्सीजन भी क्या हो गया? ऑलरेडी बैलेंस। यानी इस तरीके से ये इक्वेशन ऑलरेडी बैलेंस हो गई। Next, NaOH react with H two S O four, N A two S O four is formed and water. NaOH को हम कहते हैं कास्टिक सोडा।
H two S O four को हम बोलते हैं सल्फ्यूरिक एसिड। तो जब कभी भी एसिड को बेस में मिलाया जाता है तो सॉल्ट बनता है और वाटर बनता है। इसको हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। सो आइए बैलेंस करते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर आप देख सकते हो हाइड्रोजन कितने हैं, दो। वाटर में भी हाइड्रोजन कितने हैं, दो। तो हाइड्रोजन बैलेंस है। लेकिन NaOH में जब हमने देखा एक हाइड्रोजन और सल्फ्यूरिक एसिड के दो हाइड्रोजन, तो टोटल हाइड्रोजन हो गए तीन। सेम ऊपर की तरह ही हमने इधर तीन हाइड्रोजन को भी क्या कर दिया, चार बना दिया है। वो कैसे, NaOH की टू से मल्टीप्लिकेशन करके। सो जैसे NaOH की टू से मल्टीप्लिकेशन की सोडियम कितने हो गए, दो, वो इधर प्रोडक्ट साइड भी दो ही हैं। ऑक्सीजन कितने हो गए, दो, यहाँ पर एक था तो इसकी भी हमने दो से मल्टीप्लिकेशन कर दी, तो इससे क्या हुआ कि ऑक्सीजन दो हो गए, इधर भी ऑक्सीजन कितने हो गए, दो। अब हाइड्रोजन कितने थे, टू, और सल्फ्यूरिक एसिड के टू, यानी two plus two four. Water को जैसे टू से मल्टीप्लाई किया तो हाइड्रोजन कितने हो गए, फोर हो गए। सो सोडियम बैलेंस्ड दो हो गए, ऑक्सीजन टू और इधर फोर, यानी ऑक्सीजन कितने हैं, सिक्स। अब इधर देखिए ऑक्सीजन फोर और वाटर को दो से मल्टीप्लाई किया तो टू इंटू वन टू, यानी फोर प्लस टू, ऑक्सीजन भी कितने हो गए, सिक्स। इस तरीके से हमने इस पूरी इक्वेशन को बैलेंस्ड कर लिया है। Sulphate S O four one molecule, इधर भी N A two S O four का वन मॉलिक्यूल ही था। ओके स्टूडेंट्स, बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए, बहुत ही आसान है। NaCl reacts with silver nitrate to form silver chloride and sodium nitrate. अब यहाँ पे सिंबल कैसे बनाते हैं मैंने आपको बताया था, जिसका भी सिंबल बनाना है, एलिमेंट का जिसका भी फॉर्मूला बनाना है, एलिमेंट का सिंबल लिखिए, वैलेंसी लिखिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, you will find out the formula. So NaCl, silver nitrate, AgCl, NaNO3, this reaction is already balanced, क्योंकि आप देख सकते हो एक सोडियम, इधर भी एक सोडियम, एक क्लोरीन, एक क्लोरीन, एक सिल्वर, एक सिल्वर, नाइट्रेट का एक मॉलिक्यूल, इधर भी नाइट्रेट का एक molecule. Next, barium chloride react with sulphuric acid to form barium sulphate and hydrochloric acid. Again आप देख सकते हो एक बेरियम, एक बेरियम, दो क्लोरीन। अब हाइड्रोजन क्लोराइड वन थे, टू से मल्टीप्लाई करते ही क्लोरीन कितने हो गए? दो। So chlorine is balanced. Sulphuric acid में हाइड्रोजन कितने हैं? दो। तो एच सी एल में भी जब दो से मल्टीप्लिकेशन किया हाइड्रोजन हो गए दो। सल्फेट का मॉलिक्यूल इधर भी एक और इधर भी एक है। This reaction is balanced now and this is all about balancing of equation. अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे अपना फीडबैक प्रोवाइड करवा सकते हैं, so that I may provide you most resourceful information to help you in this regard. And trust me, balancing of equation जिस इंसान को आ गया उसने केमिस्ट्री का हार्ट एंड सोल पढ़ लिया है। So keep on learning with me. Your suggestions and, uh, your useful queries are also welcomed. That's all for the day. Thank you.